एक बार की बात है कि एक बहुत बड़ा plane crash हो गया एक बहुत बड़ा विमान जो है वो दुर्गतना ग्रस्त हो गया उस विमान में कुछ 200 करीम लोग थे और सारे के सारे मर गये अब किस से पुछा रहे कैसे पता लगे कि विमान को क्या हुआ था और विमान में जो एक black box जिस को बच गया लोग ही अब लोग आ गए उस बंदर को पकड़के मीडिया वाले आ गए प्रेस वाले सारे के सारे लोग अब उस जो है बंदर को बूच रहे हैं तो बंदर जी का इंटर्व्यू शुरू हुआ और मीडिया वाले कूचते हैं बंदर जी जब विमान दुर्गत इतना गर्ष्थ हुआ उस समय वो जो पैसेंजर हैं वो लोग क्या कर रहे थे अब बंदर भई क्या बोलता लेकिन फिर भी बंदर ने जवाब दिया तो वो समझ गए अच्छा खाना खा रहे थे फिर पुछा अच्छा जो एर होस्टेस होती हैं वो क्या कर रहे थे तो बंदर भाई साथ बोले अच्छा वो भी खाना खा रहे थे अच्छा जो लोग को पाइलेट होते हैं पाइलेट के साथ में वो लोग क्या कर रहे थे तो ब हुआ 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 यह बताओ आप क्या कर रहे थे पूले हुआ जी हां दोस्तों है कि है कि ट्रेन चलाने वाला अदमी है बंदर नहीं कि कभी चैक किया है कि जो बस का ड्राइवर है उसमें आज पी नहीं रखी या उसने कोई नशा नहीं कर रखा क्या हम ये चेक करते हैं कि जो जिस रिक्षावाले के साथ में हम जाने वाले हैं उसके दिमागी तौर पर उसमें कोई गड़बर नहीं है जिस दो रुपे की चाय हम पी रहे हैं या पाँच रुपे की चाय हम पी रहे हैं उसमें कुछ मिला हुआ नहीं है कैसे कर लेते हैं हम सब ये उसके वज़य सिर्फ एक है और वो वज़य है विश्वास विश्वास है हमें जिन्दगी पर विश्वास है हमें लोगों पर विश्वास है हमें चीजों पर तो जो इतना विश्वास बाहर की तरफ दिखाते हैं तो क्या अपने लिए थोड़ा कसा विश्वास नहीं दिखा सकते हैं और मुझे यकीन है कि आप दिखाएंगे मदद कीजिए दूसरों को अपने उपर विश्वास करने में और आप को आएंगे कि आपका विश्वास बढ़ चुका है अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक दीजिएगा और सब्सक्राइब कीजि अग्यू